कभी कहीं पर रोका जाता है यहां पर लोग जो है वो एक अठा ना हो पाएं लेकन गाजीपूर बाडर में हर दिन में कम से कम भी 10-10 हजार आदमियों का भीड रोज की रोज वहां पर बढ़ रही है ये कसानों का अपना एक अंदोलन उन्होंने बढ़ा लिया है इसमें किसी उत्रपदेश और उत्रखंड का गालीपूर बाडर के लिए हो रहा है जितना यह दबाने की कोशिश करेंगे उतना ही किसान अपने आप इस मूवमेंट को आगे लेके चल रहा है इसमें अब मेरे साम में हम लोगों को कहने की जरूरत नहीं है यह एक किसानों का अपना मोर में है जित् Figure उन्होंने समझा गई है सबसे लेइस समझाई है हम लोगों को सुकूर पदेश उत्तरा घंडवारों को इन बिलों में है क्या एक किसान के चले हुए जद्य बंतियां थी जब उन्होंने जगरत किया है तो आज हम लोगों को भी समझा यह दिक लिरा क्या है किसानों से जादा नक्सान आम उद्रोपता होगा ये आप ये अच्छी तरह जानते हैं इसके लिए आज ये मिटिक जो हम आपके पास आये ते जितनी जथे बंदियां है एक भी जथे बंदी इसको छोड़ के नहीं जा रहे हैं रोज की रोई नई से नई जथे बंद हम लोगों का एक ये फैसला है जो यहां के इस बॉटर से आदेश होगा वो सबी को माने होगा जो यहां से रन निती बनेगी वोई सब जगह पे चलेगी इसका एक जो है परवार पूरा बन चुका है तो ये सरकार को भी समिना चाहिए आज अगर ठंड के मोसम में आप भी ऑज्ट कितनी हैं कितने लोग कपसे यहां पर बैठे हैं गया में ज 3 से कहते हैं किसान हमारे भाई mêmes क्सानों की बहुत चिंता अगर यह जेंता होती तो में यह अब आभी तक हिए मामने निपड़कर होते हैं आप लोगों से यही कद्रफ्arakास kare millor यहां से निकलता है अगर आपके बाई बंदू आपके बिजुर्ग इस जथे बंदी के साथ इसमें प्रयास कर रहे हैं लड़ाई का आप उसमें जो है सीधा बिल्कु साथ दें कहीं उसको तोड़ मरोड करके उसको बहां तक तुटाने की किर्पा न करें आप लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद अपि ये सरदार को नावजिसंग जी सरदार रुद्दू सिंग जी है पंजाब से अधिया गया दोलन करना नाता है पंजाब ना करने कसाना दा यहीं यह कहती इन रिन्वेश्ट परसेंटर पार्थ दे लोग कांदा दोलन बागया क्यों जड़े सेन्टर सरकार ने लिया देने के मेरा खैना भी साथी एक तोलदा जो कारोबार आ रहा रहा पारदे लोग का जो कार खनी ने उसारे तबाह हो रहे खाश करके आरतिया वर्ग गया गया एक लग तरनक से टेट अदे विच्वावदा करूबार चलंगा है चलंग एक लग परवारी हो गया ते गहां कि अधाय को एक सभीए एक अधाली उडे रख्ञें तो हमाता हो गजा रहे ने कि का मैनो मेरे राक खिरी आस ती है लोड़ की तिए चीप अगलें ने ने छीए का जोड़ों जोड़ खेंग सअला हो क्यों का ग्यों चोड़ आट से लिए होंग ठ्क अग्च्राथ वांक का और उन्हों पुचला चाओंगे ते उन तो भी पैसा परतल है हुलालो साफ गल किते हैं बड़ी अफ्षिर है इस करके सारा देश तबाव हो जा रहे हैं मैं कहना प्रेस ने इस अधुलर दी बहुत जादे जे कह दी है कि मादद करिया है मैं हमेशा वास्ते कहना होना अभी कालमा तलवार न Trinity की होती यह कधिक कालमा के अधुर्व्रणः जेइए यहां तान तरफम हो जादे ई दिद्यका साथ मोझा अखरी दाम तक प्रोदी और पार्याटारास हो जागा है सब्सक्राइब कर दो कर रहे हैं राण मिलके कदे चाड़ी बैजाने कदे काट बैजाने पूरे सुन्योग देनार सी अवदा लड़ रहे हैं पूरी कजोटता लड़ा याथ ओधर दोड़ा एसी पंजाव भाड़े करें बीचे सब्सक्राइब कोई प्रोड़ा की तुक्राइब के जिदि नोगा इससारे पूरा बेंटी प्रोड़ान हो गया सारे मतर कसां सो कि भाड़ा सारे इनी इगर्षण कादञे हैं अबी संदीप गिड़े जी है महाराश्वर से अनले बाद रहे हैं मैं संवीट गिद्दे किसान करांती महाराष्टर जो की राष्टिय किसान महासन के साथ साथ सेयोक्त किसान मौरचा का भी घटक है आज की मिटिंग में जो फैसले हुए हमारे बुजर्ग सभी नेताओं ने बताए इसके साथ साथ हम इतना ही बताना चाहते है कि चवदा तारिक का जो कल का हर डिस्टिक हेर्ड कॉर्टर पे भरना का अंदोलन है उसके साथ साथ में जितने भी पूरे देश में हमारे किसान है अभी उनको लगता है कि दिल्ली के इस अंदोलन को सपोर्ट करना चाहिए तो वो दिल्ली कोच करें पंजाब से बहुत सारे निकले हैं हरियाना से भी निकले हैं मद्यप्रदेश और महाराश्टर के जितने किसान साती है वो पलोल में आ जाई है आज हमारा जैसा प्लानिंग था वो सानुसार जैपुर हाइवे जो है वो जाम करने में सभी किसान सातियों ने सपलता फुरुवक उसमें योगदान दिया तो उसका भी हम धन्यवाद करते है अलाउंगोई जितने पूरे देश के जितने किसान साती है वो यहाँ तक दिल्ली कोच करे और जितना भी मतलब जहाँ पे जाम लगा हो उसमें सभयोग दे दूसरी बात ये दो-चार दिन पहले भी प्रेस कॉंफरेंस में बताई थी मैं आज खुद दोरा रहा हूँ कि जिवा की जो सिम है सभी किसानों को अनुरोध है आज के बैतक में भी उसके उपर चर्चा हुई और बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है सोशल मीडिया के जरीए हमें उसकी रिपोर्ट आ रहे है कि जिवा को सिम जो है पोर्ट किये जा रहे है तो हम सभी किसानों को धन्यवाद देते है जिवा कि सिम आज तक पोर्ट करवाई है आगे जाके जिवाद नहीं करवाई उसके तो जिक्वा का सिम जो है पोर्ट कराए साथ साथ में अदानी ग्रूप या रिलायंस ग्रूप 그럼 कि तो उनके जादा से जादा प्रॉवडट का बैन करे यह हम हर प्रेस कॉंफरेंस में इसलिए धवरा रहे हैं कि जब हम नाक दबाएंगे तब तो मुझ बूल जाएंगे सरकार अभी उनकी तरब से मुझ बूलने के लिए तयार नहीं है लास्ट वारता के बाद उनने खुला नहीं है सरकार की नाक है आदानी अंबानी नाक की तरब से उनको अक्षिजन पूरा सप्टाए हो रहा है इसलिए हम नाक दबाने की बात कर रहे हैं यह दो बाते रखनी थी यहाँ पर बोलने के लिए मुटा दिया इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद बस एक बात में छोट सी क्लियर कर देना चाहूं कि कल हमने अलाउस किया था कि 19 तरीख को स्री गुरु तेग बहादर जी के शहीदी दिवस पर हम अंसन पर बैठेंगे तो आज पूरी पिंचेट जो यहाँ पर हुई थी उन्होंने सर्वसमती से फैसला लिया है हम वो सारे जो यहां जो पंचेट होती है वोही सब को फॉलओ करने चाहिए तो इन्होंने मेरे से रिक्वेश्ट किया है कि उन्नीष तरीख का प्रोग्राम का इंसर कर दिया जाए तो क्योंकि पंचेट का फैसला प्रमात्मा का फैसला होता है तो हमने 19 तरीक का जो प्रोग्राम है अंसल पर बैठने का वो रत कर दिया है और अब जो 14 तरीक को होगा उसमें सारे देश के जो किस्वान संक्टन है वो एक दिन के लिए अंसल पर बैठेंगे अब आप सवाल कर सकते सर यह बताईए आप लोग ने बॉर्डर सी करने के लिए बोला था इस तारी जगाउं से चारो पांची जगाउं से आज यूपी का जो बॉर्डर है जिसको आप लोग कहते है चिल्ला बॉर्डर इसको बोलते है वो खुल गया क्योंकि आपने इनिशल टाइम नहीं के नाम ल लोग हैं लेकिन अभी ब्लॉक नहीं है तो थोड़ा स्टेटस आप अपने तरफ से बता जिए क्या है थेले हमने सील का थोड़ा का था बॉर्डर को लोग है वो चल रहा है जहां तक भानुपरताब का हुए वो नाइस संगठन का हिस्सा था और 40-50 लोग लेकर महां पर प जिन्दा था अमारा क्या पता क्या है वो तो जबाब देंगे यह तो नोन पॉलिटिकल पूम्रोप से हैं और यह उसी का यह जटना है और पूर्डर क्या कहीं का चुनाव लड़े उन पर हुआ है वो तो उनका मुगदमें चले रहोंगे वही जबाब देंगे वहां उनके लोग भी लग रहे हैं वे अंदूलन में सब लोग साथ में उत्रा खंड केर उसके सब लोग साथ में वहांके हैं वो नहीं आ रहे तो कोई बात निजनता तो है हमारा मक्सद यह हैं कि अभी तीन-चार बोड़र पूम्रोप से किलियर बंद है और यह नहीं कि चीज ज़से हैं कि वहोथ बार काहसें कि दden और सब से बंद करेंगे को हम स्यट्र कि यहां किलियर हो गया कि दूद और सबजी वाला भी फार्मरस हैं अगर हम किसी का बंद करेंके तो एक का बंद होगा और κάνरें के अदूरे हो और श कर आब करके हैं कि आप अपना को सबज आधिके से जहां चलते रहेंगे और जहां तक राजस्थान वाले उसका सवाल है जैपुर में मिटी हुई हुई तो बड़ा बॉर्डर है उसकी तैयारी पूरी उसी इसाब से हम तैयार कर रहे हैं महां पर लोग हमारे पहुंच रहे हैं और पिछे से भी बड़ी संख्या में लोग आएंगे वहां पर तयारिया चल लगे वह जब टाइम आएगा उसको पूंड नुप से कर देंगे और हमने बॉडर बंद करने की बात करी नहीं की जनता को वो तंग करने की और बॉडर सील करने की बोडर तो यहां पर भी इधर से उधर लोग जा रहे हैं तो उसके इं सब्सक्राइब करते हैं बहुत सिज़े जाते हैं सेर इसलिए के भी वह यह है विसाव भार हमारे सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब करने की बाद कई जा रही है क्या इनके इस तोरान बीजेपी के मंत्रियों के घरों के घराव नहीं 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 गहाव है सिर्फ डीसी ओपिस का है और वहां पर अपने ग्यापन देंगे हैं कि वहां से जब डीसी के वहां से सिद्धा परधार मंत्री को वहां पर इखट्टे हो का आएगा तो फोरभा मुर्म जाएगे और परधार मंत्री के नाम जागा यही जो इसू है वह जाएंगे कुछ लोग और अपने इसू वहां के जो छेत रखे लोग देंगे तो यह आप तो कि इस तो यहां पाया होगा और वहां के अगर वहां पर इस तरह का हुए तो कि को संजार लेना चाहिए कि वह पूजी नहीं हमारे यहां पर रहे हैं उनका सम्मान करते हैं अभी जा करके मुलाकात किये तोमर्स आप से और यह उत्रा खंड के फार्मर्स जादा है और तोमर्स आपने यह बुला है कि मैं थैंक्फुल हूं कि किसान लोग हमारे इस बिल्का बिल्काव वेल्कम करें देखो वो उत्रा खंड के यह तोमर्स आप को दो बसें वो लेकर आये थे वहां के वधायक है उसमें से नब्बे आदमी वो है जिनका खेती से कुई लेरा गिरा नहीं है और दस आदमी जो खेती वारे हैं वह उनको उन्होंने गिटी और मौरों के वहां पर ठेके दलवा रखें वधायक जी ने उनको वह साथ लेके आये हैं और एक चीज में में चीज इसमें देखने वारी है वधायक जी जब ये कॉल दी थी सब लोग आये तो लेकन बाकी लोग जब त्यार हो उनों का नहीं हमें खाली सिक लोग चाहिए वहां चलने के लिए यह ढूंड के सौ सिक लोग वहां पे लाए हैं ताकि यह पंजाब से चली वह यह पर रूफ करना चाहते हैं पंजाब की सिक हमारे साथ हैं उसमें कोई नब्य फार्मर नहीं है हम आपको जहां चाहों उनकी गरंटी दे सकते हैं उनके पास कोई जमीन नहीं नहीं है पर बेजनसमेन हैं उस जो यह मौरंग बजरी का जो वह का काम करते हैं यह सारे वो लोग है मंतरी की शतरशाय में जो रहते हैं वो दो बसे बढ़के लाए हमें सुबा पता था आज हमारी सुबा उसके लिए इसकत भी हुआ था तो लेकन हम वो इसको जो है आहिंसा नहीं बढ़ाना चाते हैं बहुत लोग करें थे उनको रास्ते में रोका जाएं लेकन हम उसमें नहीं जाना जाते हैं इस सवाल मेरा भी है तो यहां अधोल में बैठे हैं सारे के सारे वो एक आदमी है जिसकी बात कर दो आदमी है एक गुणी परकास नाम का अदमी है एक अतरसिंग नाम का अदमी है अतरसिंग आदमी जो था वो अमबावता यूनियन का पदा दिकारी था उसको उनोंने एक महिना पहले यूनियन से निकार दिया है उसको अब अपना उसने भारतिया कि सानी यूनियन ए अतरसिंग के ना कोई सब इठन नहीं है और गुमी प्रकास ने आज तक कोई अंदोलन नहीं किया है वह पिछले दस साल में और वो भी सरकार का एजेंट है सरकार अपने एजेंटों को जैसे आप उत्रखंट की बात करते हैं इसी तरह से हर्याने से बुला के कुछ पहले उसने एक प्यों भी केंटरी मंत्री ओपीस होनी का कहना है कि पहले किसान अब किसानों का यूटन सामने आ रहा है